Hello friends, lifestyle of house wife में आप सबका स्वागत है। तो देखिए, मैं आज आपके सामने लेकर आई हूँ होली स्पेशल दही वड़े की रेसिपी और इतना सॉफ्ट और मुलायम ये दही वड़ा बनता है कि आपके मुंह में एकदम जाकर घुल जाएगा ये। तो देखिए कितनी सुंदर ये दही वड़े की जो रेसिपी है मैं आज आपको दे रही हूँ और बहुत ही टेस्टी और बहुत ही लाजवाब बनी थी ये दही वड़ा। तो देखिए कितना टेस्टी लग रहा है ये, कितना अच्छा लग रहा है, है ना। तो चलिए इसकी रेसिपी बनाते हैं। इसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए। तो मैंने यहाँ पे ली हूँ एक कटोरी, जो किसी भी कोई भी कटोरी ले लीजिए, उसी से एक कटोरी मैंने यहाँ पे ली हूँ सफ़ेद उड़द की दाल और उसी कटोरी से मैंने आधी कटोरी यहाँ पे ली हूँ मूंग की दाल, जो पीली वाली मूंग की दाल होती है ना, वो मैंने ली हूँ मूंग की दाल। तो आ, एक कटोरी उड़द की दाल और आधी कटोरी मूंग की, इन दोनों को मिलाकर हम लोग अभी इसको अच्छी तरह से धोकर भिगा देंगे। तो देखिए मैंने इसको चार पाँच पानी से धोकर भिगा दी थी और चार पाँच घंटे के बाद में हम लोग इसको देखेंगे ना तो ये बहुत अच्छी तरह से फूल जाएगा और हमारी दोनों दाल है ना जो अच्छी तरह से गल गई है। तो अभी ना हम लोग इसको पीसते हैं। तो इसको पीसना कैसे है मैं भी आपको बताती हूँ। तो देखिए, हाँ, एक मिक्सी जार ले लेंगे, जो बड़ा वाला जार होता है मिक्सर का वो ले लेंगे। उसके अंदर इन ये जो मेरी दाल है ना, मेरा बड़ा मिक्सर है ये, तो मैं ये सारी दाल को अपने पूरे मिक्सर की जार में डाल दूँगी। और इसको ना पहले अभी हम लोग बिना पानी के पीसेंगे, इसके अंदर पानी मैं बिल्कुल नहीं डालूँगी और इसको पहले ऐसे ही मैं पीसूँगी। तो देखिए एक बार मैंने इसको पीसी हूँ अच्छी तरह से, तो जो ऊपर की दाल थी ना वो वैसे ही थी और जो नीचे की दाल थी वो पिस गई थी। तो हम लोग इसको एक बार ऐसे ही मिक्स कर लेंगे स्पैचुला से और फिर से इसको हम लोग मिक्सी में लगा देंगे इसको पीसने के लिए। तो अभी मैं आपको बताती हूँ पीस कर। तो देखिए ये सेकंड टाइम में मैंने इसको पीसी हूँ, अभी सेकंड टाइम पीस कर हो चुका है। तो ये थोड़ा सा और आ, मतलब पीस गया है, थोड़ा सा दरदरा रह गया है। तो इसमें अब हम लोग डालेंगे थोड़ा सा पानी। तो पानी बिल्कुल थोड़ा सा ही डालिए, ज़रूरत के हिसाब से ही पानी डालिए, ज़्यादा पानी इसमें मत डालिए। और अब मैं इसको आपको पीस कर दिखाती हूँ। तो देखिए ये अब पूरा अच्छी तरह से इसको मैंने पीस दी हूँ, एकदम महीन ये पिसा गया है और ऐसा ही हमको चाहिए। देखिए एकदम महीन पिसाया है ये। और अब इसको ना हम लोग एक अलग बर्तन में निकालेंगे पहले। देखिए मैंने यहाँ पे इसको इस बाउल में निकाल ली हूँ। अब इसको हम लोग फेंटेंगे। इसको फेंटना है बहुत अच्छी तरह से, कम से कम इसको पाँच मिनट तक अच्छी तरह से फेंटिए। इसको अच्छी तरह से इसके अंदर एयर आने दीजिए। बहुत ज़्यादा जितना अच्छी तरह से आप इसको फेंटेंगे ना उतना ही आपका दही वड़ा सॉफ्ट बनेगा और एकदम मुंह में घुल जाने वाला बनेगा। तो देखिए कैसे मैं इसको मिक्स कर रही हूँ।
ऐसे ही इसको मिलाते जाइए। आप चाहें तो हाथों से भी इसको मिक्स कर सकते हैं। मैं यहाँ पे स्पैचुला से मिक्स कर रही हूँ, मगर बहुत अच्छी तरह से मिक्स करना है। यहाँ पे मैंने वीडियो को फास्ट कर दी हूँ, इसीलिए आपको ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा तेज़ तरीके से फेंट रहा है। और देखिए, आप देखिए कैसा ये फिटा गया है ना। तो फिटने के बाद में ये मैं कटोरी उठा के देख रही थी, जो मैं हमारा ये बाउल था उसको मैं उठा के देख रही थी ना, बाउल भी हल्की हो गई थी। अब देखिए इसको पानी में डालेंगे, इसका टेस्ट करेंगे। देखिए पानी में डालने के बाद में ये एकदम पानी पे ही तैर रहा है, बिल्कुल ये डूब नहीं रहा है पानी के अंदर। तो यही इसकी पहचान है कि ये बहुत अच्छी तरह से फिटा गया है। तो अब इस दही भल्ले के लिए हम लोग मसाले बना लेंगे यहाँ पे। तो मैंने एक चम्मच मिलाकर जो सौंफ और जीरा होता है वो ली थी। थोड़ा सा मैंने ली हूँ अजवाइन यहाँ पर और बारह पंद्रह मैंने काली मिर्च यहाँ पे ली थी और इनको अच्छी तरह से भूनना है। देखिए अब इसमें से धुआँ निकलने लगा है, ये भुन गया है। तो अब इसको निकाल कर मैं एक अलग प्लेट में रख दूँगी निकाल कर और अच्छी तरह से ये भुना जाएगा ना तो उसको अलग प्लेट में रखिए। और अब गैस को करेंगे बंद और इसी ब, इसी बर्तन में हम लोग डालेंगे क्रश जो चिली होती है, रेड चिली जो क्रश वाली होती है, वो रेड चिली हम लोग इसमें डालेंगे और इसको हल्का हल्का टॉस कर लेंगे। मतलब गैस चालू नहीं है, गैस बंद ही है, कढ़ाई हमारी गर्म थी इसीलिए मैंने उसमें वो रेड चिली को डाली थी। आप चाहें तो लाल मिर्ची भी डाल ले सकते हैं, तीखी वाली जो साबुत होती है। अब इसमें हम लोग डालेंगे चाट मसाला, एक चम्मच पूरा भर कर डालेंगे। इसमें अपना जो सादा वाला नमक होता है वो मैंने डाली हूँ यहाँ पर। और इसमें हम लोग डालेंगे काला नमक। सादा नमक कम डालेंगे, काला नमक हम लोग ज़्यादा डालेंगे इसके अंदर। तो और अब इन सारी चीज़ों को मैं इस जो मोटार पिस्टल होता है ना, इसके अंदर मैंने ले ली हूँ। ये जो कुटनी होती है इसको इसके अंदर डाल दी हूँ मैंने और इसको हम लोग अच्छी तरह से कूट लेंगे। तो देखिए मैंने इसको बहुत अच्छी तरह से कूटी हूँ। इसको मिक्सर में बिल्कुल नहीं पीसना है, इसको ऐसे ही हाथों से कूटना है और कूट कर इसका जो टेस्ट होता है ना वो बहुत ज़्यादा बढ़ कर आता है पीसने से ज़्यादा। अब जो हमारा उड़द की दाल का और बैटर था उसके अंदर हम लोग हींग डालेंगे और नमक डालेंगे, थोड़ा सा, ज़्यादा नमक नहीं डालेंगे, एक चम्मच हींग डालेंगे और थोड़ा सा नमक डालेंगे और उसको भी फेंट लेंगे। तेल यहाँ पे हमारा गर्म हो गया था। अब मैं जो हमारे दही भल्ले हैं ना, उसको जो भल्ले हैं हमारे, उसको मैं अब यहाँ पर उतार लूँगी तेल के अंदर और इसको अच्छी तरह से तल लेंगे हम लोग तेल में डालकर। और गैस को यहाँ पे रखिए लो टू मीडियम पे, बहुत ज़्यादा फास्ट गैस को नहीं रखना है। और इसको ऐसे ही हम लोग अच्छी तरह से फेंटेंगे। देखिए ये कितना फूल जा रहा है, क्वांटिटी में डबल हो जा रहा है ये। मैंने इसके अंदर कोई बेकिंग पाउडर नहीं डाली हूँ, कोई सोडा नहीं डाला है हम लोगों ने इसमें। आ, किसी भी तरह का कुछ भी चीज़ नहीं डाला है जिसके लिए जिससे कि हम लोग हमारे जो दही भल्ले हैं ना इसको फुलाना फुलाना है हमको। बस मैंने सिर्फ उसको अच्छी तरह से फेंटा था और उसमें डाला था सिर्फ नमक और हींग, बस हमारे जो उड़द की दाल का और मूंग की दाल का जो हमारा बैटर था। अब इसको ना इसी तरह से तलेंगे।
आराम से और गैस को लो टू मीडियम ही रखना है, ज़्यादा तेज़ करना नहीं है। तो बस देखिए हमारे दही भल्ले अच्छे से तल चुके हैं। अब इसको मैं एक अलग बर्तन में निकाल लूँगी। हमको दही भल्लों को तलने के बाद में ना पानी में भी डालना होता है, बट आप एक गलती कभी मत करिए, गरम गरम दही भल्लों को कभी भी तुरंत पानी में मत डालिए, थोड़ा सा उसको ठंडा करने के बाद ही पानी में डालिए। देखिए यहाँ पे मैं दूसरे जो हमारा बैच है ना दही भल्ले का, वो भी अब निकाल ले रही हूँ। मैं अभी आपको ना दिखाती हूँ कि जो ये हमारा बैटर है कितना अच्छी तरह से रेडी हुआ है। तो देखिए मैं जब बैटर डालूँगी ना तेल में तो ये अपने आप टर्न हो रहा है। देखिए ये देखिए ये अपने आप टर्न होगा, ये देखिए देखिए इसी से पता चलता है कि आपकी जो दही भल्ले का जो बैटर है वो एकदम परफेक्ट रेडी हुआ है। तो वो अपने आप ही टर्न होना शुरू हो जाएगा। एक दो जो टर्न नहीं हुए हैं वो चिपके हुए थे, इसीलिए टर्न नहीं हो पाए हैं। तो ये सेकंड बैच भी देखिए मेरा तलकर हो गया है। अब मैं इसको निकाल लूँगी। और जो जो दुकान वाले लोग होते हैं ना, वो लोग थोड़ा बड़ा बड़ा दही भल्ला बनाते हैं। तो मैं भी आपको वो वाला भी बताती हूँ कि कैसे बनाते हैं वो लोग बड़ा वाला। तो ये देखिए ऐसे वो लोग बड़ा बड़ा वाला जो भल्ला होता है ना, ये लोग ऐसा बनाते हैं। तो एक प्लेट में एक ही भल्ला देते हैं। और हम लोग जब घर में बनाते हैं तो छोटा छोटा भल्ला बनाते हैं, या तो फिर शादी वगैरह में भी छोटे छोटे ही भल्ले मिलते हैं हमको। तो देखिए अब इसको अच्छी तरह से हमको इसको भी, इसको थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि ये बड़ा है तो इसको थोड़ा सा टाइम लग जाएगा तलने में। देखिए अब ये भी हमारा तलकर हो गया है तो इसको भी हम लोग निकाल लेंगे और इसको हम लोग ठंडा करने के बाद ही पानी में डालेंगे। ये देखिए रेडी है। तो देखिए ये मैंने एक बर्तन में पानी ले ली हूँ, कोई गर्म नहीं करना है, कोई गुनगुना नहीं करना है इसको। बस इसमें हम लोग एक चम्मच नमक डालेंगे, थोड़ी सी हींग डालेंगे, इसको मिक्स कर लेंगे। और इसके अंदर अभी आपको जितना दही भल्ला खाना है उतने ही भल्ले इसके अंदर डालें, बस ज़्यादा भल्ले इसमें ना डालें। जितना अभी आपको खाना है। अगर आपको अभी बनाना है तो जैसे कि अभी खाना है ना, तो इसको 10-15 मिनट पहले ही पानी में डाल दीजिए, 10-15 मिनट इसके अंदर रहने दीजिए और 10-15 मिनट के बाद में हम अपने दही भल्लों को असेंबल करेंगे। तो देखिए ये मैंने एक दही ले ली हूँ, उसमें मैंने डाल दिया है चीनी। आप अपने मीठे के अकॉर्डिंग इसके अंदर चीनी डाल दीजिए। इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, इसको डाइल्यूट कर लेंगे और इसको अभी हम लोग जो चीनी और दही का जो मिक्सचर है ना, इसको हम लोग अच्छी तरह से फेंटेंगे ताकि जो हमारी दही है ना वो स्मूथ हो जाए। हमको स्मूथ दही चाहिए। जैसे कि हम लोग जब भल्ले इसमें डालेंगे तो हमारे भल्ले भी दही का जो मॉइस्चर है ना, वो पानी जो है दही का, वो भल्ले सोखेंगे ना। तो इसीलिए अभी हम लोग इसके अंदर पानी डाल के इसको अच्छी तरह से डाइल्यूट करेंगे। मीडियम पतला रखना है, ज़्यादा पतला नहीं करना है। जैसे डोसे का बैटर होता है उतना ही इसको पतला करना है, ज़्यादा पतला नहीं करना है। देखिए अब ये मिलाकर हो गया है तो चलिए हम लोग असेंबल करते हैं। अब 15 से 20 मिनट हो गए हैं हमारे भल्लों को पानी में डूबे हुए हींग और नमक के। अब इसमें से हम लोग निकाल लेंगे। तो देखिए ये प्लेट मैं अपने हस्बैंड के लिए लगा रही हूँ। तो सारे भल्लों को अच्छी तरह से हल्के हल्के हाथों से निचोड़ कर इसको निकाल लें। अब इसके ऊपर सबसे पहले हम लोग डालेंगे दही। देखिए यहाँ पे हमारी जो दही हमने शक्कर डालकर इसको पानी में डाइल्यूट करके रखा था, वो वाला दही हम लोग इसके अंदर डाल देंगे। तो ये देखिए, आपको जितनी दही चाहिए, जितन, जितनी क्वांटिटी आपको दही चाहिए उतनी दही आप ले सकते हैं। अब ना हम लोग भल्लों को थोड़ा थोड़ा तोड़ देंगे। देखिए ये मैं बीच में से तोड़ दे रही हूँ। मैं सिर्फ तो एक ही एक ही तोड़ रही हूँ क्योंकि ये हमारे भल्ले छोटे छोटे हैं ना, इसीलिए मैं इसको वन बाइट वाले भल्ले हमारे ये, और इसको मैं तोड़ लूँगी। देखिए दही डालकर हो गया है। अब इसमें हम लोग डालेंगे हमारी जो चटनी थी, तो ये धनिया पुदीने की चटनी है। आ, मैंने मैंने आपको बहुत बार बताई हूँ कि धनिया पुदीने की चटनी कैसे बनती है, मेरे वीडियो में है, तो आप वहाँ पे देख सकते हैं। देखिए अब ये धनिया पुदीने की चटनी मैं डाल दी हूँ, फिर थोड़ा सा दही डालूँगी यहाँ पर। और ये जो इमली की चटनी मैं डाल रही हूँ, ये जो आप देख रहे हैं, आप ये देखेंगे ना, ये मैं इमली की चटनी जो डाल रही हूँ ना, इसकी भी रेसिपी मैंने दी हूँ आपको अपने चैनल पे, आप चाहें तो देख सकते हैं। ये देखिए बहुत अच्छी वाली इमली की चटनी बनी थी ये, और बहुत इजी तरीके से बन गई थी। अब ये जो हमारे भल्ले के मसाले हमने बनाए थे ना, ये भल्ले के मसाले हम लोग इसके ऊपर छिड़क देंगे, जितना आपको चाहिए उतना। ये बहुत ज़्यादा चटपटा वाला भल्ला मसाला बना था, तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो देखिए अब इसके हम लोग थोड़ा थोड़ा दही और डालेंगे और इसमें अभी हम लोग डालेंगे हरा धनिया। और बस आप चाहें तो नायलॉन वाली जो सेव वगैरह होती है ना, वो सब भी डाल सकते हैं, बट कुछ चीज़ों को सिंपल ही रखें तो ज़्यादा अच्छा होता है। ये देखिए इतना बेहतरीन वाला ये दही भल्ला बनकर तैयार है। तो इस होली ज़रूर बनाइए ये ये वाला दही भल्ले। और मैं भी आपको यहाँ पर थोड़ा सा तोड़ कर भी दिखाती हूँ। दही भल्ले मेरे ससुर के बहुत फेवरेट थे, उनके फ्रेंड की वाइफ हमेशा होली में उनको बनाकर खिलाया करती थी। तो यही थी आज की रेसिपी। कुछ भी अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। बाय।